हेलो, इस वीडियो में हम जानेंगे long leg doji candlestick के बारे में। ये कैंडल किस तरह से फॉर्म होती है और उसमें ट्रेड किस तरह से लेना है, इसके बारे में भी आगे डिस्कस करेंगे। पिछले सभी वीडियोस के लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप चेकआउट कर सकते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, long leg doji candlestick में कैंडल की बॉडी नहीं होती है क्योंकि इसका ओपन और क्लोज प्राइस सेम होता है, या तो क्लोज प्राइस ओपन प्राइस के आसपास ही कहीं होता है। इस वजह से या तो इसमें हल्की सी रेड या हल्की सी ग्रीन बॉडी आपको देखने को मिलेगी। तो ये तीन तरह की long leg doji candle form हो सकती है। अब ये Doji Candlestick फॉर्म कैसे होती है? जब शेयर का प्राइस किसी एक पर्टिकुलर टाइम फ्रेम में किसी पॉइंट पे ओपन होता है और उसके ओपन होने के साथ ही वहाँ बायर्स हावी हो जाते हैं, वो शेयर के प्राइस को ऊपर ले जाते हैं और ऊपर जाने के साथ ही जब सेलर्स हावी होते हैं वो शेयर के प्राइस को नीचे ले आते हैं। लेकिन क्योंकि बाइंग फोर्स भी वहाँ पे इक्वली होता है तो वहाँ से फिर शेयर का प्राइस ऊपर हो जाता है। इस वजह से शेयर का क्लोजिंग प्राइस ओपन प्राइस के आसपास ही होता है। इस तरह से इसकी हल्की सी बॉडी या तो ना के बराबर बॉडी फॉर्म होती है। ये कैंडल ये दिखाती है कि उस पर्टिकुलर टाइम फ्रेम में उस शेयर में बायर्स और सेलर्स इक्वली एक्टिव हैं और इस कंडीशन में इस तरह की Doji फॉर्म होती है और ये Doji Candlestick इनडिसीजन या कंफ्यूजन का स्टेट शो करती है। अब जैसा कि हमने जाना कि इसमें स्ट्रॉन्ग बायर्स और सेलर्स होते हैं, इसका ओपन और क्लोज प्राइस लगभग सेम होता है, इसकी लॉन्ग अपर विक और लॉन्ग लोअर विक होती है। और अगर ये कैंडल तब फॉर्म होती है जब पीछे से कोई ट्रेंड आ रहा हो, या तो अप ट्रेंड चल रहा हो और शेयर का प्राइस अपने हाई पे हो, या तो डाउन ट्रेंड चल रहा हो और शेयर का प्राइस अपने लो पे हो। अगर उस टाइम ये कैंडल फॉर्म होती है तब चांसेस हैं कि ये ट्रेंड रिवर्सल को इंडिकेट करे और उसके बाद ट्रेंड चेंज हो जाए। तो हमें इसमें ट्रेड कैसे लेना है, चलिए देखते हैं। तो अभी आपके सामने मैकडॉवल का वन डे टाइम फ्रेम का चार्ट है। आप अगर देखेंगे तो यहाँ पे एक लॉन्ग लेग Doji फॉर्म हुई है। डेट मैं बता दे रही हूँ किस डेट को फॉर्म हुई है। ये डेट है 20 जून। तो ये Doji फॉर्म होने में हमें ट्रेड कैसे लेना है ये मैं बता रही हूँ। आप देख पा रहे हैं शेयर में पीछे से चलता हुआ डाउन ट्रेंड आ रहा है और ये Doji लगभग शेयर के लो प्राइस के आसपास फॉर्म हुई है। जैसे ही इस Doji के आगे आने वाली पहली या दूसरी कैंडल इस Doji से पहले वाली कैंडल के हाई को क्रॉस करेगी, मतलब कि इस पॉइंट को, जैसा कि आप चार्ट में देख सकते हैं, Doji के बाद बनने वाली पहली कैंडल ने ही उसके हाई को क्रॉस कर दिया है। तो हमें इस पॉइंट पे एंट्री लेनी है। ये पॉइंट है 750 का और बाय करने के साथ ही हमें स्टॉप लॉस लगाना है Doji के लो पॉइंट पे, मतलब कि यहाँ।
सात सौ पच्चीस पे। इसके बाद जो भी कैंडल्स फॉर्म हुई है, आप देख सकते हैं किसी ने भी स्टॉप लॉस को हिट नहीं किया है और जो हाई बनाया है शेयर ने वन डे टाइम फ्रेम में वो है 935 का। तो इस तरह से आपको इसमें एंट्री लेनी है। ये मैंने वन डे का आपको शो किया। आप intraday में भी करना चाहें तो फाइव मिनट या फिफ्टीन मिनट के टाइम फ्रेम को देख सकते हैं। ये मैंने बाई की पोजीशन बताई है। सेल अगर आपको करना है वन डे टाइम फ्रेम में आप सिर्फ फ्यूचर्स में कर सकते हैं और intraday में करना है तो फिफ्टीन मिनट या फाइव मिनट के टाइम फ्रेम में आप intraday सेल करके चल सकते हैं। अब मैं आपको फिफ्टीन मिनट के चार्ट में दिखा देती हूँ कि इस Doji में किस तरह से आपको ट्रेड लेना है। अभी आपके सामने आईसीआईसीआई बैंक का फिफ्टीन मिनट्स टाइम फ्रेम का चार्ट है। आपको यहाँ पे एक लॉन्ग लेग Doji बनती हुई दिख रही है। इसकी डेट और टाइम मैं आपको बता दूँ, तीस नवंबर को पंद्रह बज के पंद्रह मिनट पे फॉर्म हुई है। तो यहाँ पे क्योंकि सवा तीन बजे ये कैंडल फॉर्म हुई है और उसके बाद मार्केट क्लोज हो गई, तो हम नेक्स्ट डे इस कैंडल के बेस पे ट्रेड ले सकते हैं। आपको इसमें ट्रेड कैसे लेना है? जब Doji के बाद बनने वाली पहली या दूसरी कैंडल Doji से पहले बनने वाली कैंडल के लो को क्रॉस कर दे, तब हमें उसमें शॉर्ट सेल करना है। लेकिन क्योंकि यहाँ पे पहली या दूसरी कैंडल ने नहीं, लगभग चौथी कैंडल ने पिछली Doji के लो को क्रॉस किया है, तो हमें तब तक का वेट करना है। या तो अगर आप पहले एंट्री लेना चाहते हैं तो आप ले सकते हैं, लेकिन आपको साथ में स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस फॉलो करना है। तो मान लेते हैं आपने इस पॉइंट पे एंट्री ली जहाँ पे पिछली कैंडल का लो है 948 के आसपास, और उसके बाद आप intraday में ही जो प्रॉफिट है वो बुक कर सकते हैं 938 के आसपास तक का। लगभग एक परसेंट का intraday प्रॉफिट आप बुक कर सकते हैं। और आपको स्टॉप लॉस वहीं लगाना है Doji के अपर पॉइंट पे। और एंट्री लेने के बाद जैसे जैसे शेयर का प्राइस नीचे आता जाए आप अपने स्टॉप लॉस को ट्रेल करते हुए चल सकते हैं। I hope आपको ये लॉन्ग लेग Doji का कॉन्सेप्ट समझ आ गया हो। इसके बाद एक और Doji होती है जिसको कहते हैं फोर price Doji, उसके बारे में बता देते हैं। मैंने अपने पिछले वीडियोस में doji star, gravestone doji, dragon fly doji, इन सभी को एक्सप्लेन किया है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। और इस वीडियो में मैंने आपको अभी तक बताया लॉन्ग लेग Doji के बारे में, और अब हम चलिए समझते हैं फोर price Doji के बारे में। फोर price Doji वो Doji होती है जिसका ओपन और क्लोज प्राइस तो सेम होता ही है, साथ में हाई और लो भी उसी पॉइंट पे होता है जहाँ पे ओपन और क्लोज प्राइस होता है। तो आपको जो कैंडल है वो कुछ इस तरह से बनती हुई दिखेगी। अब इस कैंडल में, में हमें ट्रेड नहीं करना है, क्योंकि ये कैंडल तब बनती है या तो शेयर में बायर या सेलर नहीं है, मूवमेंट नहीं है, वॉलेटाइल नहीं है शेयर, और शेयर का प्राइस उस पर्टिकुलर टाइम फ्रेम में एक ही जगह रुका हुआ है, उस केस में ये Doji फॉर्म होती है। या तो अपर सर्किट और लोअर सर्किट के टाइम पे ये Doji फॉर्म होती है। तो जैसा कि मैंने आपको पॉइंट्स बताए, इसका ओपन और क्लोज प्राइस सेम होता है, हाई और लो भी सेम होता है।
अपर सर्किट या लोअर सर्किट के केस में आपको इस तरह की कैंडल देखने को मिलेगी। या तो लेस वॉलेटाइल होगा वो शेयर और बहुत ही कम वॉल्यूम्स होंगी, उस केस में आपको इस तरह की कैंडल फॉर्म होते हुए दिखेगी। कोई भी ट्रेड इंडिकेट नहीं करती है ये कैंडल, इसलिए हमें कोई ट्रेड नहीं लेना है। मैं आपको शेयर के चार्ट पे भी एक बार दिखा देती हूँ किस तरह से फॉर्म होती है। ये है बिरला टायर का वन डे टाइम फ्रेम का चार्ट, आप देख रहे हैं क्योंकि ये पेनी स्टॉक है। अतः कई दिनों तक आपको इसमें पहले लोअर सर्किट लगता हुआ दिखेगा, उसके बाद फिर अपर सर्किट और फिर लोअर सर्किट, फिर अपर सर्किट। इस तरह से जहाँ पे वन साइडेड ट्रेड होता है, या तो सिर्फ बायर्स हावी हैं या सेलर्स हावी हैं, या तो बहुत ही less volatile less volume share है जहाँ पे मूवमेंट नहीं है, उस केस में आपको ट्रेड नहीं लेना है। तो four price Doji में हमें कोई ट्रेड नहीं लेना है। बाकी मैंने आपको लॉन्ग लेग Doji के बारे में बता दिया। आपके कोई क्वेश्चंस हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया हो। Like, share, follow and subscribe. Thank you.